Welcome back guys, and in today's video we are going to talk about answer writing. तो दोस्तों हमारे साथ ये काफ़ी बार होता है, हम और हमारे दोस्त बैठ के साथ में सेम सोर्स ऑफ नोट्स से पढ़ाई करते हैं और फिर सेम लेवल का याद होने के बावजूद भी हमारा कोई दोस्त हमसे ज़्यादा नंबर ले जाता है। इसके पीछे का आंसर क्या है गाइस? इसके पीछे एक ही आंसर है कि आपके दोस्त की आंसर रिप्रेजेंटेशन आपसे कई गुना बेहतर है। तो गाइज आज हम इस वीडियो में इसी चीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं कि हम हमारी आंसर राइटिंग को और भी ज़्यादा बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले guys, always write down the titles. अब टाइटल से क्या मतलब है? टाइटल्स आपको हमेशा अपने आंसर में लिखने चाहिए, जैसे कि introduction, history, background, origin, nature, essentials, meaning, definitions, characteristics and so on. And the second point is guys, highlight the important areas. Important areas को आप डिफरेंट कलर ऑफ पेन से लिख सकते हो या फिर किसी पेन से अंडरलाइन कर सकते हो गाइस। उससे टीचर का ध्यान डायरेक्ट इंपॉर्टेंट एरियाज पे जाता है और वे उसके बेसिस पे आपको बहुत अच्छे नंबर दे देते हैं। अंदर आपने अगर कोई मिस्टेक की होती है तो वे हाई डाउन हो जाती है। Then the third point is guys, try to write answer in points. Guys जब आप आंसर को पॉइंट्स में लिखते हो तो आप एक ज़्यादा जो है ना शीट को कवर कर पाते हो और साथ में जो पैराग्राफ्स होते हैं उसमें अच्छे से आप हाईलाइट नहीं कर सकते चीज़ों को। पॉइंट्स फॉर्म में जब आप अच्छे से लिखते हो तो हर एक पॉइंट का अपने अच्छे से वेरिएंट दिखता है टीचर को। Then the fourth point is neat and clean. अब मुझे नहीं लगता नीट एंड क्लीन में मुझे ऐसा कुछ डिटेल देनी पड़ेगी, आप सब लोग इतने कैपेबल हो कि आप समझ जाओ नीट एंड क्लीन का क्या मतलब है यहाँ पे। The fifth point is good handwriting, same. And the sixth point is uses of powerful vocab. आपको एक पावरफुल वोकैब जो है ना आपके आंसर के अंदर आपको प्रेजेंट करनी है कि टीचर को लगे हाँ कि इसको सिर्फ जो है ना एक बुकिश जो लैंग्वेज या फिर बुकिश जो चीज़ें हैं वही इसको नहीं पता है कि इसके पास पावरफुल वोकैब भी है। Then the seventh point is guys, uses of powerful quotes by eminent personalities such as Sir Williams Blackstone, H L A Hart, Jeremy Bentham, B R Ambedkar, Mahatma Gandhi ji, Jawaharlal Nehru ji and so on. And the eighth point is guys, try to make a diagram और एनीथिंग इन टेबुलर फॉर्म गाइस, उससे जो रिप्रेजेंटेशन है वे बहुत ही अच्छे से समझ में आती है इसलिए। And the ninth point is guys, tell any unique fact about that topic. आप कोई भी एक यूनिक फैक्ट बता सकते हो, जैसे कि how to become a पीएम ऑफ इंडिया के अंदर, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के अंदर आप ये फैक्ट डाल सकते हो कि अभी तक हमारे भारत के अंदर चौदह प्रधानमंत्री चुने जा चुके हैं, हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ये थे, करंट प्राइम मिनिस्टर ये हैं, सबसे ज़्यादा longest tenure of prime minister इनका है। इससे एक यूनिक फैक्ट के बारे में पता चलता है और टीचर को पता चलता है कि इसको सिर्फ सिलेबस से रिलेटेड नहीं, सिलेबस के बारे बारे में रिलेटेड नहीं, बट इसको सिलेबस से हट के भी उस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें पता है। Then the tenth point is guys, always try to give conclusion. हम आंसर बहुत अच्छा लिख देते हैं लेकिन कंक्लूजन नहीं लिखते काफ़ी बार। तो गाइज हमें कंक्लूजन को नहीं भूलना है, हमें कंक्लूजन को हमेशा आंसर के अंदर ऐड करना है guys. And the eleventh point is guys, never forget to write answer number of a question, because guys even though you have write the right answer in which you could get a full marks, but you wouldn't even get a single marks just because you forget to write the answer number or you write the wrong answer number of a question. So never forget about writing answer number of a question. So guys यही थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। तो like, comment, share and subscribe जरूर करें हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you guys.